नमस्कार साथियों, आप सभी का directionvision के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म में स्वागत है। आज हम बात करेंगे व्यावसायिक सुरक्षा एवं स्वास्थ्य पर आधारित एमसीक्यू पार्ट सेकंड का, और ये एएलपी बेस या आईटीआई के किसी भी ब्रांच से यदि आप पढ़ रहे हैं तो उनके सेमेस्टर एग्जामिनेशन के लिए भी ऐसे MCQ type question put up होते हैं। तो एमसीक्यू यानी कि multiple choice question part second में हम लोग देखेंगे अगला वाला भाग, यानी कि ट्वेंटी क्वेश्चन हम लोग पार्ट फर्स्ट में देखा गया था और पार्ट सेकंड में ट्वेंटी के बाद वाला ट्वेंटी वन क्वेश्चन नंबर से स्टार्ट करते हैं। कह रहा है निम्न में से कौन सा चित्र विकिरण मतलब रेडिएशन से खतरे को दर्शाता है? रेडिएशन के खतरे को, पहला तो खतरे को दर्शाने एक बोलेंगे कि एक ट्रायंगल होता है जिसका बैकग्राउंड येलो कलर में होते हैं, उसमें ब्लैक कलर में प्रतीकात्मक चिन्ह प्रदर्शित होता है। तो ये सभी एक प्रकार का खतरे से सिंबल प्रदर्शित करता है, लेकिन इसमें कौन से विकिरण है, रेडिएशन कौन सा है, ये आपको समझना है। तो यहाँ पर देखेंगे पहला वाले हम बात करेंगे तो आग से खतरा ये दिखा रहा है, और ए आपका कोरोजन से खतरा है, बी वाला ए ओ ए कोरोजन से खतरा है, ये आग से खतरा है, और ए आपका लेजर से है, रेडिएशन से आपका डी आंसर सही होगा। तो रेडिएशन से जो है, क्योंकि पूछा गया है कि कौन सा जो विकिरण से खतरे को दर्शाता है, रेडिएशन से कौन सा खतरा दिखाता है, तो बोलेंगे ऑप्शन डी सही है, यानी कि इसका जो आंसर होगा वो कौन सा होगा, डी। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ। देखिए ट्वेंटी टू में है फिटिंग कार्य में उपयोगी, फिटिंग कार्य में उपयोगी किस प्रकृति का सुरक्षा संकेत सेफ्टी सिंबल यूज करते हैं, किस प्रकार का सेफ्टी सिंबल हम यूज करते हैं खतरे। तो यहाँ पर देखेंगे किस प्रकार का, तो पहला लिखा गया निषेधात्मक, क्या है पहला निषेधात्मक, और कह रहा अनिवार्य संकेत, फिर कह रहा है चेतावनी संकेत, फिर कह रहा है सूचनात्मक संकेत। तो निषेधात्मक का मतलब होता है मना करना, अनिवार्य संकेत, चेतावनी संकेत और सूचना। सूचनात्मक संकेत का मतलब होता है किसी प्रकार का सूचना प्रदान करना। अनिवार्य संकेत का मतलब आदेशात्मक बोलते हैं, उसको आदेशित करना। इसका भी जो होता है सर्किल आकार रहता है, नीले कलर का पृष्ठभूमि होता है जिसमें व्हाइट कलर का सिंबल रिप्रेजेंट करता है। चेतावनी संकेत में येलो कलर का बैकग्राउंड होता है, त्रिभुज आकार का सिंबल बना होता है, उसमें ब्लैक कलर में कोई कोई आ, संकेत दिया रहता है, मतलब प्रतीकात्मक चिन्ह होता है। तो फिटिंग कार्य में उपयोगी किस आकृति का सुरक्षा संकेत यहाँ दर्शाया गया है, तो येलो बैकग्राउंड ट्रायंगल है, तो जाहिर सी बात है कि यह एक प्रकार का चेतावनी दिखा रहा है। निषेधात्मक का संकेत आपका वृत्ताकार में क्रॉस बॉर्डर क्रॉस में बॉर्डर बना होता है। तो ओवरऑल वो अनिवार्य संकेत में आदेशात्मक हमने बताया सर्किल है, बैकग्राउंड आपका येलो होता है। चेतावनी में आपका त्रिभुज होता है जिसका बैकग्राउंड येलो होता है। सूचनात्मक में आपका स्क्वायर होता है जिसका बैकग्राउंड ग्रीन रहता है। तो ओवरऑल ए हमारा जो आंसर रहेगा 22 का, वो आपका आंसर सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे 23 की तरफ। नेक्स्ट 23 कह रहा है कि चेतावनी संकेत किस आकार में होते हैं? चेतावनी आकार क्या वृत्ताकार आकार में होता है? बिल्कुल नहीं। त्रिभुजाकार आकार में। अभी अभी हम लोग ये भी पढ़े थे कि जो चेतावनी का संकेत होता है, वार्निंग सिंबल जो होता है, वो त्रिभुज आकार में होता है, येलो कलर का बैकग्राउंड होता है जिसमें ब्लैक कलर में कोई प्रतीकात्मक चिन्ह प्रदर्शित होता है, चाहे आग का जलना हो, चाहे रेडिएशन हो, चाहे इलेक्ट्रिक शॉक हो, कोई भी। तो जो इसका होगा वृत्त होगा नहीं, त्रिभुज, त्रिभुजाकार आपका सही होगा, वर्गाकार, आयताकार ये नहीं है। तो ओवरऑल जो आंसर हम लोग का रहेगा वो बी आंसर सही हो जाएगा इसका। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। कह रहा चित्र में प्रदर्शित चेतावनी संकेत क्या दर्शाता है? देखिए ये भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन रहता है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। कह रहा आग के खतरे का, विस्फोट होने का खतरा, विद्युतीय झटके का, झटके से खतरा, लेजर बीम से खतरा। चूंकि ये सभी डेंजरस खतरे को दिखा रहा है, लेकिन ये किसका सिंबल प्रदर्शित है? यह बहुत ही हाईलाइटेड सिंबल है और ये जो होता है विद्युतीय झटके को दिखाता है, हाई वोल्टेज इलेक्ट्रिक शॉक को प्रदर्शित करता है, यानी ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 25 है, निम्न में से कौन से संकेत नीली पृष्ठभूमि पर सफेद संकेत द्वारा वृत्त के आकार में बने होते हैं? अभी हमने क्वेश्चन को हल करा रहे थे जब पहला, तो बताए थे कि जो हमारा निर्देश देना होता है, अनिवार्य या बोलते हैं आदेशित करना, ये आपका होता है। जो आदेश देना होता है तो वो आपका सर्किल आकार में होते हैं और सर्किल आकार में नीली पृष्ठभूमि होती है जिसमें सफ़ेद का कोई वृत्त चित्र बना होता है और वही चित्र जो दिखाता है कि मास्क पहन के जाओ, टोटी को बंद करिए, जो भी उस पर प्रतीकात्मक चिन्ह बने होते हैं। इसलिए अनिवार्य या आदेशात्मक दोनों बात एक है, आदेशित करना भी होता है, इसलिए आंसर जो होगा इसका 25 का ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 26 करा निम्न में से कौन सा सुरक्षा संकेत का प्रकार नहीं है? निषेधात्मक संकेत, उपयुक्त संकेत, चेतावनी और सूचनात्मक। तो चेतावनी संकेत वार्निंग भी संकेत होता है जिसका नाम ट्रायंगल आकार में होता है, सूचनात्मक जिसका स्क्वायर होता है, निषेधात्मक मना करना जिसमें सर्किल और क्रॉस होता है। ये जो बी है ये आपका सुरक्षा संकेत नहीं होता है। आगे हम बढ़ते हैं 27 का, निम्न में से कौन सा चेतावनी निर्देश नहीं है? आंखों की सुरक्षा, प्राथमिक चिकित्सा उपलब्ध है, रेप्सीरेट, रेप्सीरेटर का प्रयोग, विस्फोट होने का खतरा।
निम्न में से कौन सा चेतावनी निर्देश नहीं है, वार्निंग, ठीक है ना। तो प्राथमिक चिकित्सा उपलब्ध है, ये आपका सूचनात्मक संकेत होता है, ये चेतावनी नहीं होता है। बाकी आग की सुरक्षा ना, रेस्पिरेटर मतलब कि आप श्वसन की सुरक्षा, विस्फोट होने का खतरा, ये सब आपका चेतावनी का निर्देश है, इसलिए इसका जो आंसर होगा वो बी सही हो जाएगा, ठीक है ना। ये आपका चेतावनी प्राथमिक चिकित्सा उपलब्ध है, ये आपका सूचनात्मक संकेत है, यह चेतावनी निर्देश नहीं है, सूचनात्मक निर्देश है। आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट 28, निम्नलिखित में से सिर की सुरक्षा से संबंधित सहायक साधन नहीं है। सुरक्षा helmet, hair net, bump cap, face shield. तो जानते हैं फेस शील्ड जो है वो चेहरे से रिलेटेड है, तो इस प्रकार से जो हम लोग का रहेगा फेस शील्ड जो ऑप्शन होगा ये आंसर सही होगा। कह रहा निम्नलिखित में सिर की सुरक्षा से संबंधित सहायक साधन नहीं है, ये ध्यान देना, ये नहीं है, ये नहीं कि इतना पढ़ने के बाद तुरंत सुरक्षा हेलमेट लगा देंगे, क्योंकि आगे हेयर नेट, बम्प कैप भी सबकी सिर की सुरक्षा से रिलेटेड है। करण निम्नलिखित में सिर की सुरक्षा से संबंधित सहायक साधन नहीं है, नहीं है मतलब कोई ना कोई एक ऐसा इसमें दिया होगा जो सिर की सुरक्षा से नहीं है, तो आपका फेस शील्ड है। ऑप्शन जो है डी सही होगा। ऐसे क्वेश्चन को आप पूरा पूरा पढ़ने के बाद आंसर को क्लिक करना पड़ता है। नेक्स्ट आगे 29, आपातकालीन प्रतिक्रिया का आकार नहीं है। आपातकालीन में जैसे आग का पकड़ना, शक्ति की विफलता, प्रणाली विफलता, कारीगर विफलता, तो ये आपका क्या हो सकता है? तो कारीगर जो विफलता होता है, ये कारीगर विफलता, ये आपातकालीन प्रतिक्रिया का प्रकार नहीं है। बाकी आग है, शक्ति विफलता, सिस्टम विफलता, ये सब आपातकालीन है, बट ये वाला जो है ये नहीं है, इसलिए इसका आंसर जो होगा ये आपका डी आंसर सही होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट थर्टी में, किसी दुर्घटना की स्थिति में पीड़ित व्यक्ति को, देखिए ये बड़ा लॉजिकल क्वेश्चन है, किसी दुर्घटना की स्थिति में पीड़ित व्यक्ति को क्या करना चाहिए? डॉट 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 दिया है, आराम करने के लिए कहना चाहिए। क्या दुर्घटना है तो उसको आराम करने के लिए करना चाहिए? बिल्कुल नहीं। दुर्घटना के बारे में पूछताछ करनी चाहिए, तुरंत प्राथमिक उपचार प्रदान करना चाहिए, चिकित्सक के आने तक लिटा देना रहना चाहिए। तो देखिए कहा जाता है कि यदि कभी दुर्घटना हो जाता है किसी कंपनी वगैरह आदि में, तो उन्हें तुरंत प्राथमिक उपचार प्रदान करना चाहिए। प्राथमिक उपचार क्या होता है? पीड़ित जन दुर्घटना होने के बाद और डॉक्टर के पहुंचने से पहले जो भी आप उपचार करते हैं उसे हम प्राथमिक उपचार कहते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल प्राथमिक उपचार करना चाहिए, इसलिए ये आपका होता है तुरंत प्राथमिक उपचार प्रदान करना चाहिए। आंसर सी सही होगा। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 31 में, वायुमंडल में मस्तिष्क और शरीर की विभिन्न कोशिकाओं तक ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए शरीर में कौन सी महत्वपूर्ण क्रिया होती है?
ये आपको देखिए एकदम अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो कह रहा है कि कौन सी महत्वपूर्ण क्रिया होनी चाहिए, थर्टी वन क्वेश्चन है, कौन सी महत्वपूर्ण क्रिया होनी चाहिए। तो ऑप्शन है श्वसन क्रिया, दूसरा है रक्त परिसंचरण की क्रिया, जिसे रक्त परिसंचरण ब्लड सर्कुलेशन होता है, श्वसन, श्वसन मतलब सांस लेने की क्रिया। तो वायुमंडल में मस्तिष्क और शरीर की विभिन्न कोशिकाओं तक ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए दोनों क्रिया होना चाहिए, श्वसन की क्रिया होना चाहिए, रक्त परिसंचरण मतलब ब्लड सर्कुलेशन भी होना चाहिए। इसलिए जो आंसर इसका हम लोग क्लिक करेंगे वो ए एंड बी दोनों कर दिया जाएगा। आगे हम बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ, question number next thirty two, basic life support. देखिए ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, basic life support, basic life support में सम्मिलित प्रक्रिया निम्न में से कौन सी है? वायु मार्ग साफ करना, श्वसन चाल, श्वसन पुनः चालू करना, दिल में धड़कन पुनः चालू करना, ये सभी। तो ए बी सी तीन होता है बेसिक लाइफ, लाइफ सपोर्ट में, और ए तीनों मतलब वायु मार्ग एयर सर्कुलेशन करना, श्वास का ना, बी ब्रीथिंग और सी जो होता है सर्कुलेशन। तो ओवरऑल ए बी सी ये तीनों होता है, इसलिए हम आंसर बेसिक लाइफ सपोर्ट में तीन भाग है, वायु मार्ग साफ करना, श्वसन पुनः चालू करना, दिल में धड़कन पुनः चालू करना, ये तीनों आपका हो गया। इसलिए आंसर जो होगा वो डी आंसर सही होगा। ओके, इसका आंसर डी सही होगा। आगे हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, कृत्रिम श्वास देने के लिए सर्वप्रथम साफ करना होना चाहिए मांसपेशी, जीभ, मुंह, श्वास नली। तो देखिए सबसे पहले श्वास नली को साफ करना चाहिए, कृत्रिम श्वास देने के लिए पहले हम श्वसन नली को साफ करना चाहिए, डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का, बेहोश मिले व्यक्ति के साथ कैसा व्यवहार करेंगे आप? बेहोश मिले व्यक्ति के तुरंत डॉक्टर के पास ले जाएं, देखेंगे कि सांस चल रही है नहीं चल रही है, मुंह पर पानी के छींटे में देंगे, कपड़े ढीले करेंगे। तो देखिए सबसे तीनों सब कुछ लग रहा कि होना चाहिए, बट यदि कोई व्यक्ति बेहोश मिल रहा है तो आप पहले देखिए कि उसकी सांस चल रही है कि नहीं चल रही है, इसलिए आंसर जो इसका होगा वो बी आंसर सही होगा थर्टी फोर का। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट थर्टी फाइव का, चिकित्सक के आने से पूर्व दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को दी जाने वाली चिकित्सा कहलाती है। देखिए हमने बताया था कि दुर्घटना हो गया, डॉक्टर आने से पूर्व जो भी आप ट्रीटमेंट कर रहे हैं वह एक प्रकार का प्राथमिक चिकित्सा कहलाता है, इसलिए थर्टी फाइव का जो आंसर होगा वो डी आंसर सही हो जाएगा। ये मनोवैज्ञानिक नहीं होगा, औद्योगिक चिकित्सा नहीं होगा, शल्य चिकित्सा नहीं होगा, इसलिए हमारा जो आंसर होगा प्राथमिक चिकित्सा होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सिक्स का, कृत्रिम श्वास क्रिया की सरलतम विधि। देखिए तीन विधि जो है, सिल्वेस्टर विधि, सैफर विधि, मुंह से मुंह सांस देना होता है, एक आर्टिफिशियल विधि होता है। तो ओवरऑल ये जो तीनों ऊपर दिया गया है इसमें सबसे ज्यादा जो कृत्रिम श्वास की सबसे सरलतम विधि जो होता है कृत्रिम सांस की सबसे सरलतम विधि जो आप मानेंगे वो होता है सबसे सरल विधि, वो आपका मुंह से मुंह सांस देना होता है। तो मुंह से मुंह सांस देना ये आपका सबसे सरलतम विधि हो जाता है। ये आपका मुंह से मुंह सांस देना कृत्रिम श्वास की सबसे सरलतम विधि है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। कृत्रिम श्वास की विधि कौन सी है? सैफर, सिल्वेस्टर, मुंह से मुंह हवा भरना, ये सभी। देखिए हमने बताया था कि कृत्रिम श्वास की ये सभी सैफर विधि, सिल्वेस्टर है, मुंह से मुंह श्वास देना, ये सभी है कृत्रिम श्वास की विधियां हैं। आंसर डी सही होगा, ऑप्शन नंबर जो थर्टी सेवन का डी सही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। थर्टी एट का फर्स्ट एड बॉक्स को उचित प्रकार से सुसज्जित एवं डॉट डॉट रखना चाहिए, महत्वपूर्ण स्थान पर, मशीनिंग क्षेत्र में, आसानी से आगमन स्थान पर, सही स्थिति में। तो आप बताइए क्या हो सकता है? आसानी से जहां पर हम अभिगमन अभिगमन कर सकते हैं, मतलब आगमन कर सकते हैं, वो आसान, उसको आसानी से हम ले सकते हैं, वैसे स्थान पर रखना चाहिए। इसलिए आंसर जो इसका हो लगाएंगे सी लगाया जाएगा। आगे नेक्स्ट की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी नाइन का, यदि एक मरीज मुंह से मुंह श्वसन प्रक्रिया पर सही प्रतिक्रिया न करे तो प्राथमिक उपचार को डॉट डॉट चाहिए। तुरंत चिकित्सा सहायता ढूंढनी चाहिए, टूटी हुई अस्थियां देखें, शरीर को कंबल से गर्म रखें, नाड़ी और क्षेत्र चक्षु की जांच करें। तो ओवरऑल जब ये क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, तो यदि एक मरीज मुंह से मुंह श्वसन क्रिया प्रक्रिया पर सही प्रतिक्रिया नहीं दे रहा तो तुरंत आप डॉक्टर को बुलाइए, मतलब तुरंत चिकित्सा सहायता ढूंढनी चाहिए, ठीक है ना। तो आंसर ए इसका सही होगा। आगे हैं जो लास्ट हम लोग का आज का भाग, दूसरे भाग का लास्ट क्वेश्चन, कौन सा वायुमंडली वायुमंडल घटक आग उत्पन्न करने में सक्षम होता है? हालांकि आग से रिलेटेड एक बस यहाँ पर एक क्वेश्चन दिए हैं, बाकी आग से रिलेटेड कई कैसे हैं, आग की श्रेणी में बहुत सारे जो हम वन लाइनर क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किए थे उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड ऑप्शनल क्वेश्चन जो हम लोग चल रहे हैं, तीसरे वाले भाग में बहुत अच्छे अच्छे पार्ट इसका देखेंगे। बट इस वाले क्वेश्चन का आंसर देखिए, कौन सा वायुमंडल घटक आग उत्पन्न करने में सक्षम है? ईंधन हुआ, ऑक्सीजन है, उष्मा, ईंधन, माचिस, जल, ए और बी दोनों। तो कहा जाता है ईंधन यानी फ्यूल, ऑक्सीजन एंड हीट यानी उष्मा। यानी आपके पास तीन चीज होना चाहिए, एक होना चाहिए फ्यूल और आपको ऑक्सीजन प्लस हीट, ये तीन रहेंगे तब आपका आग उत्पन्न हो जाता। किसी एक को काट देंगे, ऑक्सीजन हीट रखेंगे, आग उत्पन्न नहीं होगा। ऑक्सीजन को काट देंगे, फ्यूल हीट के द्वारा कोई भी आग उत्पन्न नहीं करेगा। तो आग को बुझाने के लिए किन्हीं एक घटक को हटाना पड़ेगा तो आग बुझ जाएगा। कहा जाता है कि आग लगने का तीन घटक हैं, यदि आग बुझाना है तो किसी एक कंपोनेंट को वहां से हम बाहर कर देंगे तो आपकी आग बुझ जाएगा, और इसी के लिए ये सभी प्रोसेस अपनाया जाता है। तो आग कई श्रेणी में आते हैं, ए बी सी डी श्रेणी में आते हैं और उनको बुझाने के लिए अलग अलग इक्विपमेंट यूज किया जाता है। ऐसे भी क्वेश्चन पुटअप हुए हैं जो अलग अलग प्रकार के आग को बुझाने के लिए अलग अलग प्रकार के इक्विपमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी पुटअप होते हैं। तो इसका जो आंसर हम लोग आज का करेंगे, ये आपका आंसर हो जाएगा ए, ये आपका आंसर हो जाएगा ओवरऑल। तो क्वेश्चन नंबर 40 का ईंधन ऑक्सीजन ऊष्मा के द्वारा आग उत्पन्न करने का एक प्रमुख घटक है। और इसके आगे जो हम लोग भाग देखेंगे नेक्स्ट भाग में 41 से लेकर के नेक्स्ट पार्ट में, उसमें आग से रिलेटेड अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ए बी सी डी श्रेणी से आग मिलेंगे। और इस प्रकार का हम लोग ऑप्शनल क्वेश्चन इस समय सॉल्व कर रहे हैं। वन लाइनर भी पार्ट हम लोग ऑलरेडी देखे हैं, वन लाइनर का भाग हम लोग कंटिन्यूअस आगे बढ़ाते रहेंगे, ऑप्शनल क्वेश्चन भी आगे बढ़ाते रहेंगे और साथ में कॉन्सेप्ट बेस्ड क्लास का भी पार्ट को आगे बढ़ाते रहेंगे। तो आप अभी तक यदि वन लाइनर नहीं देखे हैं तो वन लाइनर भी आप देख सकते हैं हमारे direction vision के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। बाकी आज के लिए बस इतना ही। यदि आपके मन में कोई डाउट वगैरह है किसी क्वेश्चन के प्रति और भी या किसी टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट करेंगे, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। आज के लिए बस इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।